दोस्तों, हो सकता है आपने अल्ट्रासाउंड ऑप्स का कराया हो और आपकी रिपोर्ट में ये Cord around neck आ गया हो। तो आप दोस्तों, हम हमारे इस video में बहुत सारे जो आपके क्वेश्चंस होंगे उनको आंसर करेंगे, आपको बताएंगे Cord around neck की क्या होता है, जो न्यूट्रिएंट्स जो चाहिए होते हैं, जो ऑक्सीजन सप्लाई चाहिए होती है, जो ब्लड सप्लाई चाहिए होती है, जो इम्यूनिटी चाहिए होती है। दोस्तों, हो सकता है आपने अल्ट्रासाउंड ऑप्स का कराया हो और आपकी रिपोर्ट में ये Cord around neck आ गया हो, तो आप लोग स्ट्रेस में हो, टेंशन में हो, क्या हो गया, मेरा बच्चा हेल्दी रहेगा कि नहीं, अब मैं क्या करूं, नॉर्मल डिलीवरी हो पाएगी या सिजेरियन कराना पड़ेगा। तो आइए ये सारी प्रॉब्लम को हम लोग हमारे इस Video में एड्रेस करते हैं। दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर वैभव प्रताप सिंह है और मैं आप लोगों का welcome करता हूं हमारे चैनल Friendly Doctor पे। दोस्तों, हम हमारे इस Video में बहुत सारे जो आपके क्वेश्चंस होंगे उनको आंसर करेंगे, आपको बताएंगे Cord around neck की क्या होता है और किस तरह से ये हमारे बच्चे को अफेक्ट करता है। तो आइए दोस्तों, बगैर किसी देरी के हम लोग शुरुआत करते हैं। ये दोस्तों, पहले तो हम लोग समझ लें जो वूम होता है, जो गर्भाशय होता है, उसमें तीन इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स होते हैं, तीन इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं हमारे गर्भाशय में। सबसे पहला तो सबसे प्रेशियस भाई हमारा बेबी है, ये हमारा बेबी है, और जो बेबी को ब्लड सप्लाई होती है उसके लिए एक ऑर्गन होता है, इसको बोलते हैं प्लेसेंटा। प्लेसेंटा के बारे में हम लोग हमारे चैनल पे ऑलरेडी Video बना चुके हैं। दोस्तों, जो प्लेसेंटा होता है ये माँ के गर्भाशय, माँ के यूट्रस पे अटैच्ड रहता है और ये वैस्कुलर स्ट्रक्चर होता है। देख सकते हैं इसमें बहुत सारी वेसल्स होती हैं, वेसल रिच स्ट्रक्चर होता है और इसका काम कुछ नहीं होता है, बच्चे को तब तक सपोर्ट करना है जब तक वो इस दुनिया में नहीं आ जाता है, जब तक वो पैदा नहीं हो जाता है, तब तक सारी चीजें जो न्यूट्रिएंट्स जो चाहिए होते हैं, जो ऑक्सीजन सप्लाई चाहिए होती है, जो ब्लड सप्लाई चाहिए होती है, जो इम्यूनिटी चाहिए होती है, वो माँ अपने शरीर से बच्चे को ट्रांसफर करती है, ट्रांसमिट करती है। यहाँ तक कि जो इन्फेक्शंस होते हैं उसको भी रोकने का काम ये प्लेसेंटा करता है। तो इतना इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है और ये माँ से बच्चे को अटैच करता है। ये जो चीज होती है इसको दोस्तों बोलते हैं कॉर्ड, Umbilical cord. तो इसी Umbilical cord के बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं। तो दोस्तों, Umbilical cord क्या करता है, अटैच तो कर ही रहा है, साथ ही साथ जो इसमें सारा जो ब्लड इकट्ठा हो रहा है, जो अच्छा ब्लड होता है, यानी कि जो ऑक्सीजन रिच ब्लड होता है, वो बच्चे तक ले जाता है, और जो डीऑक्सीजनेटेड यानी कि ऑक्सीजन की जो सी ओ टू रिच जो ब्लड होता है या इम्प्योर ब्लड बोल सकते हैं, वो यहाँ से वापस ला के प्लेसेंटा में दे देता है। तो ये दोनों प्रोसेस जो होते हैं, ये जो भी प्लेसेंटा की जो कार्य होते हैं वो बच्चे को ट्रांसफर करने के लिए, ट्रांसमिट करने के लिए यूज होता है। एक तरह का डेटा केबल समझ लीजिए, ठीक है। तो ये कॉर्ड कई बार बच्चा, ये कॉर्ड लंबा सा स्ट्रक्चर होता है, कई बार ये बच्चे के गले के चारों तरफ इस तरह से एनसर्कल हो जाता है। ये देखिए, ये बच, ये जैसे प्लेसेंटा यहाँ अटैच था, ये इस तरह से एनसर्कल हो जाता है। तो ये काफी कॉमन है, इतना कॉमन है कि ये एज मच एज डेटा में है कि 10 से 15% pregnancy, यानी कि अगर 100 फीमेल प्रेग्नेंट हैं तो उन प्रेग्नेंट फीमेल में 10 से 15 में इतना कॉमन है, 10 से 15 में ये पाया जाएगा। और हम लोग स्ट्रेस ले लेते हैं तो ये इट इज़ वेरी कॉमन, ये इंपॉर्टेंट बात है कि ये बहुत कॉमन है और इससे अगर कोई इल इफेक्ट होता है तो बहुत रेयर है, मतलब ना के बराबर समझिए। पहला तो बात ये हो गया। क्या अब हम लोग को क्या चीज़ देखनी है, क्यों ये बात डिस्कस होती है, क्या हम लोग चीज़ मॉनिटर करें जो हम लोग को आइडिया लगे कि भाई ये Cord around neck ऐसा ही है, इसको हम लोग इग्नोर कर सकते हैं। तो दोस्तों कई बार मल्टीपल लूप्स, जैसे इसमें तो इस बच्चे में एक ही लूप था, कई बार एक से ज़्यादा, ये आपकी रिपोर्ट में भी आएगा, अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट में भी आएगा, कई बार आएगा कि दो से तीन लूप्स हैं, मल्टीपल लूप्स हैं। यूजुअली ज़्यादातर केसेस में 99, 95 टू 99% पेशेंट्स में सिंगल लूप ही होता है, एक ही लूप होता है, वो भी लूज होता है, मतलब गले के चारों तरफ पड़ा रहता है, वो कोई गले को प्रेस नहीं कर रहा होता है। बट कुछ में, कुछ लोगों में ये टाइट होता है, मल्टीपल लूप्स हो जाते हैं, तो ऐसे पेशेंट्स में मॉनिटरिंग करनी चाहिए। और दोस्तों अगर बोला जाए कि क्या टेस्ट है जिससे पूरा पूरा हम लोग को अच्छे से आइडिया लग जाएगा कि लूप अराउंड नेक है बट हम मेरे बच्चे को कोई इफेक्ट नहीं कर रहे हैं, तो दोस्तों हम लोग इसके अंदर जो डॉपलर टेस्ट होता है, ऑब्स का डॉपलर टेस्ट होता है, उसमें हम लोग मेजर कर लेंगे कि कहीं कोई ब्लड कॉम्प्रोमाइज तो नहीं हो रहा है। मान लीजिए उसको हम लोग को ब्लड फ्लो यहीं पे नाप लेंगे, नेक के इलाके में नाप लेंगे, बच्चे के ब्रेन में ब्लड सप्लाई प्रॉपर हो रही है कि नहीं, ये सारी चीज़ें जो ऑब्स का डॉपलर टेस्ट होता है इसमें सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर दोस्तों ये टेस्ट नॉर्मल है, बाकी जो पैरामीटर्स नॉर्मल हैं और Cord around neck है, तो आपको टेंशन लेने की कोई भी आवश्यकता नहीं, चिंता करने की कोई भी आवश्यकता नहीं, आप और आपका बच्चा दोनों स्वस्थ रहेंगे। बस एक ये बात है कि ऐसी स्थिति में बहुत सारे, अगर एक लूप है तो आप नॉर्मल डिलीवरी करवा भी सकते हैं, नहीं भी करवा सकते हैं, ये आपका और आपके गायनेकोलॉजिस्ट का डिसीजन होता है। और अगर दो तीन चार ऐसे लूप्स हैं तो आपको नॉर्मल डिलीवरी नहीं करानी चाहिए, फिर आपको सिजेरियन यानी कि ऑपरेशन ही कराना चाहिए। ये तो डिसीजन मेकिंग पहले से ही आपको जानकारी हो जाएगी। और अगर बच्चे को इल इफेक्ट कर रहा होगा तो वो डॉपलर रिपोर्ट में आ जाएगा कि भैया ब्लड सप्लाई जो बच्चे को ब्रेन में जानी चाहिए वो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज्ड है। दोस्तों ये इमेज है, बेबी डिलीवर हुआ इस तरह से, ये इसके ये था, ये एक्चुअल पेशेंट की इमेज है। इस तरह से दोस्तों ये अल्ट्रासाउंड डॉपलर टेस्ट में इस तरह से ये Cord around neck, देखिए इसमें एक ये सर्कल बना हुआ है, एक ये दूसरा सर्कल बना हुआ है, यानी कि इसमें दो लूप्स हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको सिजेरियन की तरफ बढ़ना चाहिए, नॉर्मल डिलीवरी अवॉइड करना चाहिए। ये बहुत ही शुरुआती स्टेज की pregnancy, इसमें भी इस तरह से एनसर्कल कर, करा हुआ है। यूजुअली ये लूज होता है, बहुत ढीला होता है, चारों तरफ पड़ा रहता है। इन रेयर केसेस ये टाइट होता है, वो भी आपके अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में मेंशन्ड होगा कि लूजली एनसर्कल्ड है कि टाइटली एनसर्कल्ड है। तो आइए दोस्तों मैं वो कॉमन क्वेश्चंस एड्रेस करता हूँ, आंसर करता हूँ जो आपके दिमाग में आ रहे होते हैं और कॉमन क्वेश्चन से आप कुछ पूछ पाते हैं, कुछ नहीं पूछ पाते हैं, उसकी वजह से आपको टेंशन रहती है कि ये तो मैंने पूछा नहीं, क्या मेरा बच्चा ठीक रहेगा। तो सबसे पहले तो क्या ये जो प्रॉब्लम होती है Cord around neck या nuchal cord भी बोलते हैं, क्या ये ठीक हो जाएगी? तो दोस्तों कई बार हम लोग अर्ली टेस्ट करा रहे होते हैं 20 हफ्ते में, जैसे टीफा स्कैन होता है 20 हफ्ते पे के आसपास आपने कराया, कभी 28 हफ्ते पे टेस्ट कराया, तो भी ये प्रॉब्लम आ जाती है। तो अर्ली स्टेज में pregnancy के ये खुल जाता है, बहुत अच्छे चांसेस हैं, ज़्यादातर केस पेशेंट्स में ये ओपन हो जाता है, गले से हट जाता है। तो इसका कोई फिर आपको कोई भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं हो सकता है। कब आप परेशान, मतलब कब आप परेशान तो कभी ना होइए, कब आप सोचें कि इसको मॉनिटर किया जाए, देखा जाए, डॉक्टर से डिस्कस किया जाए, कब ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो दोस्तों जब आपका 32 वीक्स कंप्लीट हो जाता है, बत्तीस हफ्ते pregnancy की हो जाते हैं, उसके बाद अगर ये लूप आ रहा है तो इसको मान के चलिए कि ये इंपॉर्टेंट है, ये अब नहीं रिजॉल्व होगा, यानी कि अब ये नहीं जाएगा, अब ये लूप आ गया है, अब ये रहेगा ही रहेगा। दो लूप आ गए हैं तो अब ये रहेंगे ही रहेंगे, तो अपना मेंटल मेकअप आप सिजेरियन डिलीवरी की तरफ पहले से ही कर लीजिए। या अगर एक लूप आ रहा है तो आप उसको रेगुलरली अपने डॉक्टर से और आप रेगुलर टाइम टू टाइम एक उसका अल्ट्रासाउंड या डॉपलर टेस्ट कराते रहेंगे। क्या मेरा बच्चे को कोई दिक्कत होगी इसकी वजह से? आप लोग सोचते होंगे, या कोई लॉन्ग टर्म इफेक्ट होगा, आप लोग सोचते होंगे कि भाई बच्चे को गले में था, क्या उसके बाद में ब्रेन के डेवलपमेंट में समस्या आ जाएगी, क्या वो अपने सारे फंक्शंस ठीक से कर पाएगा? तो ऐसा कोई भी समस्या नहीं होगी आपके बच्चे को। इसकी वजह से आज तक मेडिकल साइंस में कोई भी आ, ये नहीं रहा है। बच्चे को अगर बाद में दिक्कत हो रही है तो अलग बात है, बट इसकी वजह से कभी कोई लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट आपके बच्चे में नहीं होगा। अगर नॉर्मल आपका सिजेरियन डिलीवरी हो गया, कोई बच्चे को हाइपोक्सिया नहीं हुआ, वो रोया नहीं, तो इसकी वजह से कोई भी लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट नहीं होगा। अगर ये कुछ समय था, अब आप ऐसा सोच रहे होंगे, मान लीजिए कि बीस हफ्ते पे था, तीस हफ्ते पे नहीं था, तो बीस हफ्ते पे तो था, उस समय तो कोई डैमेज नहीं कर देगा मेरे बच्चे को, तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा आपके बेबी के साथ, वो हेल्दी ही रहेगा। फिर can I go for normal delivery, ये भी मैंने एड्रेस कर दिया है कि अगर आपका एक लूप है तो आपका गायनेकोलॉजिस्ट का डिस्क्रिप्शन रहता है। अगर मोर देन दो तीन ऐसे लूप्स हैं तो यस आपको सिजेरियन करा लेना चाहिए, तब आपको नॉर्मल डिलीवरी की तरफ नहीं जाना चाहिए। अगर लूज है तो मोर से आप नॉर्मल डिलीवरी की तरफ जा सकते हैं, अगर लूज कॉर्ड है तो। क्या कुछ एक्टिविटी करके इसको प्रिवेंट किया जा सकता है? क्या हम ज़्यादा चल फिर लें, पैर ऊपर करके लेट जाएं, सर नीचे करके लेट जाएं, क्या ऐसा कुछ कर दें जो ये हट जाए? ऐसे ऐसे बच्चे को शिफ्ट करते रहें तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप कुछ ऐसा एक्टिविटी नहीं कर सकते कि रुक जाए या हट जाए, आपको कुछ नहीं लेना देना है, ये कुदरत ने दिया है, ऊपर वाले ने दिया है, तो इसको ये ऐसे ही रहेगा और ठीक होना होगा तो अपने आप ठीक हो जाएगा, आप इसके लिए कुछ नहीं कर सकते। कब ये डेंजरस हो सकता है?
कब ये पोटेंशियली डेंजरस हो सकता है, तो बहुत रेयर है कि ये बहुत टाइट होता है और बच्चे गले पे इंप्रेशन कर देता है, ये बहुत रेयर पाया गया है, तब ये थोड़ा डेंजरस हो सकता है। उसमें आपका जो ऑब्स का डॉपलर का टेस्ट होगा उसमें चीज़ें पिक हो जाएंगी कि हाँ भाई ये बच्चे की ग्रोथ को या उसके ब्रेन में जो ब्लड सप्लाई है उसको अफेक्ट कर रहा है, तो अब हम लोग को इसको प्रिवेंटिव एक्शन ले लेना चाहिए, बच्चे को जल्दी प्री मैच्योरली हम लोग को ऑपरेशन करके निकाल लेना चाहिए। तो ये पता आइडिया लग जाएगा, तो उसके पहले ही हम लोग प्रिवेंटिव एक्शन ले लें। तो ये क्या ये डेंजरस रहेगा? तो अब मॉडर्न मेडिकल साइंस इतना डेवलप कर गया है तो इसको भी मैं बोलूंगा नहीं, ये डेंजरस नहीं रहेगा अगर आप प्रॉपर डॉक्टर से और अपने अल्ट्रासाउंड रेडियोलॉजिस्ट से संपर्क में है, कांटेक्ट में है, तो इसमें कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों आपके एंजाइटी को रिलीव करने के लिए बस एक ही टेक होम मैसेज बोलूंगा कि ये जो nuchal cord या Cord around neck की समस्या है ये बहुत कॉमन है। मैंने बताया भी डेटा कितनी कॉमन है, पर इससे कोई कॉम्प्लिकेशन होना, इससे कोई रिस्क हो जाना, ये बहुत रेयर है, रेयर ऑफ रेयर इवेंट है। बहुत ज़्यादा बैड लक हुआ, बहुत ज़्यादा हार्ड लक हुआ तो ही ये कोई इम्पैक्ट करता है। इसके लिए हम लोग को टेंशन लेने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, इसके लिए चिंता करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। हम लोग अपना जो जीवन शैली है वो करते रहें। इसके बच्चे को क्या होगा, उसको नॉर्मल डिलीवरी सिजेरियन होगा, क्या होगा, हेल्दी रहेगा, इसके बारे में चिंता बिल्कुल नहीं करें। I hope दोस्तों आपको चीज़ें अच्छी लगी हुई होंगी। अगर कोई आपका कोई ऐसा पेशेंट है, परिचित है जो इस समस्या से पीड़ित है, तो उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends, stay healthy, stay happy.